आप पर अनुग्रह और शांति हो। आइए हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ेंगे और मनन करेंगे। मरकुस रचित सुसमाचार, उसका छठवां अध्याय, तीस से लेकर छप्पन तक। प्रेरितों ने यीशु के पास इकट्ठे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था, सब उसको बताया। उसने उनसे कहा, तुम आप अलग किसी एकांत स्थान में चलकर थोड़ा विश्राम करो, क्योंकि बहुत लोग आते जाते हैं थे और उन्हें खाने का अवसर भी नहीं मिलता था। इसलिए वे नाव पर चढ़कर सुनसान जगह में अलग चले गए। बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान लिया और सब नगरों से इकट्ठे होकर वहाँ पैदल दौड़े और उनसे पहले जा पहुँचे। उसने उतरकर बड़ी भीड़ देखी और उन पर तरस खाया, क्योंकि वे उन भेड़ों के समान थे जिनका कोई रखवाला न हो। और वह उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा। जब दिन बहुत ढल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे, यह सुनसान जगह है और दिन बहुत ढल गया है, उन्हें विदा कर कि चारों ओर के गांवों और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मोल ले। उसने उत्तर दिया, तुम ही उन्हें खाने को दो। उन्होंने उससे कहा, क्या हम सौ दीनार की रोटियां मोल ले और उन्हें खिलाए? उससे उनसे कहा, जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं। उन्होंने मालूम करके कहा, पांच रोटी दो मछली भी। तब उसने उन्हें आज्ञा दी कि सबको हरी घास पर पांति पांति से बैठा दो। वे सौ सौ और पचास पचास करके पांति पांति बैठ गए। उसने उन पांच रोटियों को और दो मछलियों को लिया और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया कि वे लोग को परोसे, और वे दो मछलियां भी उन सब में बांट दी। सब खाकर तृप्त हो गए और उन्होंने टुकड़ों से बारह टोकरियां भर कर उठाई और कुछ मछलियों से भी। जिन्होंने रोटियां खाई वे पाँच हजार पुरुष थे। तब तुरंत उसने अपने चेलों को नाव पर चढ़ने के लिए विवश किया कि वे उससे पहले उस पार बैतसैदा को चले जाए, जब तक कि वह लोगों को विदा करे। उन्हें विदा करके वह पहाड़ पर प्रार्थना करने को गया। जब सांझ हुई तो नाव झील के बीच में थी और वह अकेला भूमि पर था। जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबराए गए हैं, क्योंकि हवा उनके विरुद्ध थी, तो रात के चौथे पहर के निकट वह झील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था, परंतु उन्होंने उसे झील पर चलते देखकर समझा कि भूत है और चिल्ला उठे, क्योंकि सब उसे देखकर घबराए गए थे।
पर उसने तुरंत उनसे बातें की और कहा, ढाढ़स बांधो, मैं हूँ, डरो मत। तब वह उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे। वे उन रोटियों के विषय में न समझे थे क्योंकि उनके मन कठोर हो गए थे। वे पार उतरकर गेनेसरेत में पहुँचे और नाव घाट पर लगाई। जब वे नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आसपास के सारे देश में दौड़े और बीमारों को खाटों पर डालकर जहाँ जहाँ समाचार पाया कि वह है वहाँ वहाँ लिए फिरे और जहाँ कहीं वह गांवों, नगरों या बस्तियों में जाता था, लोग बीमारों को बाजारों में रखकर उससे विनती करते थे कि वह उन्हें अपने वस्त्र के आंचल की ही को छूने दे, लेने दे और जितने उसे छूते थे सब चंगे हो जाते थे। तो यहाँ पर हम वचन देख रहे हैं और हमारा आज का विषय है सेवा पाने वालों की ज़रूरतें। तो इस वचन के मुताबिक यहाँ पर हम देख रहे हैं यीशु प्रभु सेवकाई कर रहे हैं और उसके साथ उनके चेले भी सेवकाई कर रहे हैं। सेवकाई करके वो लोग आ रहे हैं और सेवकाई लोगों की कर रहे हैं। जो प्रभु के जो चेले लोग हैं वो लोग भी प्रेरित लोग, खास करके बारह लोग, वो लोग भी क्या करते थे, वो भी यीशु मसीह जैसे सुसमाचार देते थे और जो जो प्रभु यीशु ने बोला था वैसे वो लोग भी उनकी आज्ञा को मानकर काम कर रहे थे। उनको भी प्रभु यीशु विश्राम लेने के लिए कह रहे। उस समय में ये सब बातें वहाँ पर घट रही है। तो कई हज़ार लोग यीशु प्रभु के पास इकट्ठे हो जाते हैं, वहाँ पर वो लोग आ जाते हैं और क्या होता है यहाँ पर वो पैदल दौड़े हुए, यहाँ पर लिखा है वो लोग आ पहुँचे हैं, बड़ी सी भीड़ है। तो वहाँ की हालत हमें समझ में आ रही है कितना बड़ा भीड़ होगा, कितने सारे लोग हो गए। तो ये सब हालत वहाँ पर थी, वैसी परिस्थिति थी। उस परिस्थिति के बीच में यीशु प्रभु क्या कर रहे हैं, उनको देख रहे हैं कि वो लोग कैसे दिख रहे हैं कि वो वो क्या बोलते हैं, जो जिसका कोई रखवाला ना हो, चरवाहा की बिना की भेड़, उसके जैसे वो लोग दिख रहे हैं चौंतीस वचन में। और यीशु प्रभु क्या कर रहे हैं, उनको खाना खिलाते हम सभी इस बात को जानते हैं, आपने अभी पढ़ा भी है। पांच रोटी और दो मछलियाँ उनके पास थी, उसी के द्वारा यीशु मसीह ये पूरी भीड़ को खाना खिलाए। पाँच हज़ार पुरुष थे, तो तकरीबन हज़ार पंद्रह सौ कई तरह के मतलब पंद्रह हज़ार के ऊपर लोग हो गए। तो हमको पता चल रहा है कि यहाँ पर यीशु प्रभु ने एक प्रबंध किया जो एक ही अलौकिक प्रबंध था, जिसको मतलब हम कह सकते हैं कि कोई एक नॉर्मल या फिर साधारण बात नहीं थी, क्योंकि पांच रोटी दो मछली में से इतने हजारों को खाना दिया गया। वो लिखा है तोड़ तोड़ कर देने लगा।
यीशु प्रभु क्या कर रहे हैं, तोड़ तोड़ कर मछली देने लगे और क्या हो रहा है, लोगों को परोसने लगे और मछलियों में से भी बांट दी। तो मछली रोटी दोनों खाने के लिए मिल रहा है लोगों को। सोचिए, इतने सारे हजार लोगों को खाना यीशु प्रभु दे रहे हैं। तो जिनको सेवा मिल रही है उनको क्या होना चाहिए, जो मतलब जिनको हम सेवा कर रहे हैं, अगर सेवा व्यक्ति हैं आप और आप कलीसिया चला रहे हैं या फिर सुसमाचार दे रहे हैं, तो वहाँ उन लोगों को जो सेवा ले रहे हैं उनको भी कुछ मिलते रहना चाहिए। उनकी ज़रूरतों का भी ख्याल हमें रखना पड़ता है। कई कई बार कोई लोग सोचते हैं हम स्वर्ग राज्य का काम करते हैं तो इसमें ये सब खाने पिलाने का हमारा काम नहीं है, ऐसे कई लोग सोच लेते हैं। तो लोगों को सिर्फ आत्मिक भोजन ही देना है, शरीर की बातों को हमें देने का कोई ज़रूरत नहीं है। मगर बहुत ज़रूरत होती, जैसे अभी लॉकडाउन चल रहा है, कई लोग बेचारे परेशान हैं, कहाँ लेने जाएंगे। उस वक्त में हम हमारा हृदय को कठोर नहीं करना चाहिए। यहाँ पर लिखा है वैसे बहुत ही वो लोग प्रभु यीशु को देख के, उनका प्रभु यीशु उनको देखकर बहुत ही क्या हो गया, उनका हृदय दुख, दुख के साथ साथ वो क्या बोलते हैं, एक तरह की दुख को, लोगों के दुखों को देखकर हमारे अंदर भी एक तरह का दुख शुरू हो जाता है, उसको बोलते हैं तरस खाना या फिर दया रखना। तो एक यीशु प्रभु का दया का गुण यहाँ हमें देखने मिल रहा है। यीशु प्रभु पूरी उस भीड़ के ऊपर क्या कर रहे हैं, तरस खा रहे हैं। तरस खाना मतलब सिर्फ इतना ही नहीं कि अफसोस करना। कई लोग एक्टिंग कर लेते हैं, आजकल हम देखते हैं तो मसीह लोगों में, हम में भी कई बार आ जाता है, हम भी दुनिया के रंग में रंगते हुए या फिर एक तरह का मूवमेंट चलता है, लोगों को दिखे दिखाना है मेरे बारे में लोग क्या सोचेंगे, ऐसे करके मतलब अच्छा काम करने में भी हम कई बार झिझक करते हैं या फिर कुछ बहाने निकाल देते हैं कि हम नहीं करना है, हमारा ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, ऐसे करके फिर हमारे अंदर से कहने का मतलब एक तरह का तरस नहीं आ रहा। तरस जब आता है तभी हम क्या कर सकते हैं, दूसरे का ख्याल कर सकते हैं। तो ये जो दया यीशु प्रभु में एक था, वो उसी की वजह से इतनी बड़ी भीड़ को खाने का प्रबंध हो गया। तो ये एक प्यार का एक भाग है। तो प्यार होगा तो वहाँ विश्वास भी ऑटोमेटिक काम करता है। तो मैं जब पढ़ रहा था इसको तो मुझे एक ही विचार आया कि यीशु प्रभु ने पांति पांति में उनको बिठाया। तो जब हम गांव में खाना खाने जाते हैं कोई जगह, या फिर पहले भी शहरों में भी होता था, लोगों को बिठाया जाता था पांति में, छोटा सा मतलब एक पट्टा रहता था, उसके ऊपर बैठते थे आमने सामने। अगर ऐसे वो पट्टा या फिर वो कपड़ा बिछाया जाता तो लोग समझ लेते थे अच्छा अभी यहाँ पर खाने का है। वैसे वहाँ पर भी वो लोग भी हमारे जैसे ही एशिया के ही लोग थे, तो वहाँ उस जगह में जहाँ पर यीशु प्रभु इनके साथ थे, तो इतने हज़ार लोगों को ऐसे जब बिठाया गया, आमने सामने बिठाया होगा पचास पचास में, तो उनको पता चल गया खाना मिलने वाला है।
ठीक है, तो लोगों को तैयार भी कर दिया, तब तक खाना का कोई प्रबंध नहीं है। मतलब इतना सारा जैसे सोचते हैं हम लोगों को बांटने से पहले हमारे पास होना चाहिए, ऐसे करके यीशु प्रभु के पास सिर्फ पांच और मछली दो, सॉरी पांच रोटी और दो मछली के अलावा और कुछ नहीं है। वो सारी चीज़ें वो उनके पास कल्पना भी नहीं कर पा रहे थे, इतने सारे लोगों को कैसे खाना खिलाएं। तो जब मैं पढ़ रहा हूँ इस चीज़ को तो मुझे पता चल रहा था कि अच्छा ये यीशु प्रभु क्या कर रहे हैं, अपने विश्वास से उन लोगों को खाना खिला रहे हैं। तो ये एक ब-, एक बहुत बड़ा इश्यू है आजकल, जो भी सेवकाई होती है उसमें, जैसे अभी भी लॉकडाउन जैसा समय है, ऐसी हालतें हैं, तो हमारा विश्वास जो है वही क्या कर सकता है, हमें खाना खिला मतलब खाना के लिए प्रबंध कर सकता है, हमारे लिए सब कुछ ला सकता है, दूसरों को भी मदद रूप हो सकता है। तो यीशु प्रभु ने भी खाया होगा, ठीक है, चेलों ने भी खाया है, यीशु प्रभु ने भी खाया है, कोई भूखा नहीं रहा ऐसा लिखा है, बराबर। तो सब लोग खाए। तो कई बार सेवकाई करने में ऐसा नहीं कि सेवक लोग ही सेवकाई कर रहे हैं, आप भी किसी सेवक को या फिर कलीसिया को पूरा खाने के लिए प्रबंध करते हो, कुछ लोगों को मदद करते हो, तो उसके लिए एक तरह का अलौकिक विश्वास की ज़रूरत रहती है। जैसे यहाँ पर यीशु प्रभु के अंदर उस विश्वास काम कर रहा है, जो पांति पांति में लोगों को पहले से बिठा दिया, तब उसके पास रोटी तोड़कर उसने डबल रोटी करके नहीं रखा था, पहले बिठा दिया, बाद में तोड़ तोड़ कर दिया। फोर्टी वन में लिखा है, इकतालीस वचन में, रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया और वो परोसते गए, बराबर। ऐसा नहीं कि चलो पांति पांति में बिठाने से पहले चलो मैं थोड़ा क्या करता हूँ, एक रोटी लेता हूँ और तोड़ के देखता हूँ चमत्कार हो रहा है, उसके बाद लोगों को पांति पांति में बिठाओ। तो ये एक, एक तरह का अलौकिक विश्वास आपके अंदर प्रभु हम लोगों को इस वचन को लेकर सिखाना चाहता है कि कहीं पे भी हम लोगों को मदद के लिए जब हाथ बढ़ाते हैं, हमें डरना नहीं है। हालांकि कई लोग ऐसे भी हैं जो हर बार वो उनके पास रहते हुए भी या फिर उनको थोड़ा उस तरह से उनको आदत कई बार लग जाता है, इसलिए लोग नहीं देते हैं कि भाई उनको एक बार दे दिया तो फिर हमारे पास हर बार हाथ फैलाएंगे। ऐसे करके सेवकाई में रहने वाले या फिर विश्वासी लोग कोई भी हो तो मदद करने में हमें थोड़ा हाथ हमारा पीछे आता है। अगर विश्वास से हम कोई भी चीज़ को शुरू करते हैं तो प्रभु देते रहता है, देते रहता है। रोटी तोड़ टूटती रहती है, रोटियां निकलती रहती है, तो रोटी टूटती रहती है और रोटियां निकलती रह रही है। हालेलुया। तो ये जो ज़िंदगी है यीशु प्रभु की लाइफ, वो हमें ये चीज़ें सिखाती है। तो हमारे जीवन के द्वारा क्या होना चाहिए, सिर्फ ना ही आत्मिक चीज़ों से लोगों को लाभ होना चाहिए, मगर लोगों की शारीरिक ज़रूरियातों को भी पूरा करने का हमारे पास से एक तरह का विश्वास होना चाहिए। हालांकि भले हम कहीं दूसरे से लेकर दे रहे, बराबर, जैसे वो बच्चे से लेकर प्रभु यीशु का रोटी नहीं था, पर प्रभु यीशु ने वह रोटी स्वर्ग से फटाफट ला के रखा नहीं है, जैसे कोई मूवी में दिखाते हैं, ऊपर थाली रखी, यीशु प्रभु ने आशीष मांगा और वहाँ डबल हो गया, ऐसे नहीं था। वहाँ पर जो रोटी थी उसी में से यीशु मसीह निकाल रहे थे। तो कई बार ऐसा भी होता है, हमें दूसरों को मदद करने के लिए कहीं से हम मदद लेकर दूसरों को हम सेवा कर सकते हैं। तो ये मतलब, अ, खाने पीने या फिर कोई जीवन ज़रूरी चीज़ों, बराबर, जो बेसिक चीज़ें जिसको बोला जाता है, या फिर जो हमारे जीवन की जो सामान्य बातें जो होनी चाहिए, खाना पीना रहना, ठीक है। तो आजकल हालांकि ये चीज़ करने में कई हम मसीह लोगों को डर भी लगता है, क्योंकि लोग सोचते हैं कि हम लालच दे के लोगों का धर्म परिवर्तन करते हैं या फिर उनको ऐसी मसीही में ले लेके आ जाते हैं ऐसे करके, क्योंकि संविधान में भी है तो उसके विरोध में लोग बात तो करेंगे। संविधान में जो एक ही चीज़ जैसी लिखी है कि लालच देकर किसी को धर्म परिवर्तन करेगा तो उस पर मुकदमा होता है, ऐसे करके होता है। तो कई लोगों को उस चीज़ों को लेकर कई लोग विरोध भी ट्राई करते हैं। तो हम तो ऐसा कुछ नहीं करते हैं और ऐसे करने से कोई प्रभु में आ जाता है ऐसा होता भी नहीं है, और लोग लालच से ही हर बार रहते हैं। मगर यहाँ पर यीशु मसीह का ये चमत्कार करने का आपको एक चीज़ आपको खास पता होनी चाहिए। यीशु प्रभु जो चमत्कार करते हैं यहाँ पर वो अपने लोगों को क्या दिखाना चाहते हैं, सबसे पहले तो उनके ऊपर दया दिखाना चाह रहे हैं, और दूसरा वो क्या करना चाहते हैं कि लोगों को पता चले कि वो उनके पास आए हैं तो ना केवल वो उनकी, अ, बीमारियों को ठीक कर रहे हैं या फिर भाषण दे रहे, उनके पास ये सामर्थ्य भी है कि उनको उनकी जीवन ज़रूरियात की जो चीज़ें, उनका पेट भरना, वो भी यीशु मसीह दे सकते हैं। और वो उनकी सेवा के तले आए थे, उनके पास सेवा पाने के लिए आए थे, मतलब कि यीशु मसीह उनकी सेवा कर रहे हैं, बराबर। तो यीशु मसीह के पास सेवा पाने के लिए आए थे, तो ज़रूरत है कि उनकी जो क्या-क्या प्रॉब्लम है उसकी समस्या को भी जाना जाए और उनका उस समाधान किया जाए। चाहे तो थे, थे तो प्रभु यीशु को उनको भेज सकते थे, जैसे चेले लोगों का मन आ गया कि आप उनको भेज दीजिए कि अपने आप वो खाना खा ले।
तो ठीक है, ऐसा कर कर सकते हैं, मगर ऐसा करने में प्रॉब्लम क्या हो रहा है, जो लोग आए हैं वो कहीं वहाँ पर जगह बंजर थी, बाहर जाके शायद मर भी सकते थे, बराबर। उनका प्रॉब्लम ये हो सकता था, यीशु प्रभु को पता था। तो यूहन्ना छः का छः में लिखा था कि वो जानता था कि वो क्या करने वाला है। तो यीशु प्रभु ने वो भीड़ को देख के पहले से ही सोच लिया था कि उनको मुझे खाना खिलाना है तो खिलाना है, ठीक है। तो यीशु प्रभु क्या करते हैं, उनके पास आने वालों को कभी भी कोई भी तरह की ज़रूरतों को वो क्या नहीं करते हैं, जो है उनको उसको खाली हाथ नहीं लौटाते। जो ज़रूरत है वो उसके हिसाब से देते हैं। चंगाई लेने आया है, चंगाई दे के भेजेगा। छुटकारा पाने आया है दुष्ट आत्मा से, छुटकारा देने भेजेगा। और भूखा आया है तो तृप्त करके भेजेगा। ये प्रभु का पहले से ही सिद्धांत रहा है। तो जैसे हम एक दिन का मीटिंग, दो दिन का मीटिंग रखते हैं तो भी खाना खिलाना वगैरह हम करते रहते हैं। वैसे ही यीशु प्रभु उस ज़माने में भी करते थे, ठीक है। तो यीशु प्रभु को पता है कि क्या क्या इंसान की ज़रूरतें रहती है, किस तरह की ज़रूरतें रहती है, क्यों इंसान फंसा हुआ रहता है, सब आपको उनको पता रहता है, बराबर। तो अगर आप यीशु प्रभु से पा रहे हो, आप उनके पास आ रहे हो, तो वो जानते हैं कि आपको कैसे संभालना है, समझाना है, किस तरह से उस चीज़ों में आपको सामर्थ्य से उसको आपको जो ज़रूरत है वो देना उनकी ताकत के द्वारा, ताकि आपका विश्वास और बढ़ता जाए। साथ साथ में हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यीशु प्रभु उनकी, उनको चंगाई भी दे रहे हैं, ठीक है। न केवल खाने का प्रबंध, मगर उसके बाद हम आखिरी वचन अभी जब हम पढ़े तो उसके अंदर देखा तो यीशु प्रभु को पहचान कर लोग आ रहे हैं दूर दूर से और यीशु प्रभु को विनती कर रहे कि आपके वस्त्र के आंचल ही को हमें छू लेने दो। तो वो छूते थे, जितने छूते थे वो चंगे हो जाते थे। तो यीशु प्रभु ये सब होने देता था। और ये बहुत ही कठिन काम है, या फिर हम कह जिसको कह सकते हैं बहुत ही मेहनत वाला काम है, क्योंकि इतने सारे लोगों को खाना खिलाना और चंगाई देना। हम कई बार जाते कोई कोई गांव में तो लोगों के पास जाकर हम उनकी सेवकाई करते हैं। तो एक सही में सेवकाई शब्द इसलिए में इस्तेमाल हो रहा है कि सही में सेवा का काम है। सेवा के काम में मेहनत ज़्यादा होनी पड़ती है। तो हम खड़े रहते हैं गांव में तो लोग लाइन लगा के खड़े रहते हैं, इसको चंगाई, इसको चंगाई, इसको चंगाई करो। कोई लोग, कोई कोई गांव ऐसे होते जहां हमें दौड़वाते हैं, इधर आइए उधर आइए। कई लोग <laughs> सामने से आना नहीं चाहते, उनके घर में जाना पड़ता है, ठीक है। तो एक तरह का जो भी सेवकाई है छोटा मोटा आपको मिला है, उसमें हमें क्या करना पड़ेगा, पूरा अपने आप को देना पड़ता है। वहाँ लिखा है कि उनके पास खाने का भी समय नहीं था, बराबर। अगर आपको प्रभु ने छोटी सी भी सेवकाई दी है, वो विश्वास योग्यता से हमें करना है, क्योंकि मेहनत तो है।
बराबर। तो वहाँ पर खाने का भी अवसर नहीं है, इकतीस में हमने अभी पढ़ा, बराबर। तो अब देखिए यीशु प्रभु का जीवन पूरा समर्पित जीवन था। उनके चेलों को भी वो सिखाते थे वही चीज़, हालांकि चेलों को उस टाइम पर बहुत कठिन लगा होगा, मगर इसका एक रहस्य है। अगर सेवा करना है दूसरों को, उनकी ज़रूरतों को हमें देखना है, तो उसका रहस्य ये है कि उसके पवित्र आत्मा को हमें ध्यान देते हुए, उनके उस, उस आनंद को लेते हुए वो करना है, खुशी से करना है। वरना खुशी के बिना जो कोई भी सेवा करता है वो सेवा, वो क्या हो जाती है, उनके लिए एक बहुत बोझ बन जाता है। ठीक है, तो लोग, लोगों की तो ज़रूरतें रहेगी, आप कितना भी लोगों को दो वो खाली नहीं होने वाला है। एक गांव में जाओगे एक चमत्कार होगा, फिर उस जगह में तो और लोग चमत्कार के लिए तरसेंगे। आप अभी ये समय आ गया है कि एक एक विश्वासी लोग भी प्रभु का कार्य करेंगे, लोगों की ज़रूरतों को देखते हुए प्रार्थना करेंगे और उनकी प्रार्थनाओं का जवाब प्रभु देने वाले का एक समय आ चुका है। इसीलिए हमें तो ध्यान देना है कि क्या-क्या लोगों का ज़रूरत रहता है, किस तरह से लोग क्या चाहते हैं। मतलब हम जो उनको दे रहे हैं सिर्फ मतलब ऐसा नहीं कि हमारे साइड से ही उनको जो अच्छा हमें अच्छा लगता है वैसे करते रहिए, मगर लोगों का खास आखिर में यही हम कहना चाहते हैं, लोगों का परिस्थिति को हमें समझना है। ऐसे डायरेक्ट हम सब चीज़ों को अपने हिसाब से नहीं कर सकते। कई लोग लोगों को मतलब एक पुतला जैसे देखते थे, जैसे हम भी पहले लोगों को सेवकाई करते थे तो हम भी ऐसे सोचते थे ओहो इनको ये करवा देंगे वो करवा देंगे, मगर लोगों का क्या हालत है वो समझना ज़रूरी है। उसके हिसाब से प्रभु से जैसे हम प्रभु यीशु यहाँ दया कर रहे हैं वैसे उनके ऊपर दया खाना, दया करना, तरस खाना ज़रूरी है, ताकि हमारे अंदर से परमेश्वर का स्वभाव दिखता रहे। आइए हम प्रार्थना करें। परमेश्वर पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं इस दिए हुए समय के लिए धन्यवाद। इस परिस्थितियों में जो जो लोगों को जो ज़रूरतें हैं प्रभु, हमारे जो भाई बहन हैं वो समझे, सीखे इन सब बातों से, उनका ज्ञान बढ़ता जाए, उनके अंदर पवित्र आत्मा कार्य करे। और हालेलुया, जो जो ऐसे ऐसे ज़रूरतमंद लोगों को उनके परिस्थिति में, उनकी खराब समय में उनको जो भी ज़रूरत होती है उनको मदद होने के लिए पवित्र आत्मा हमें मदद कीजिए, आप अगुवाई कीजिए, आप संभालिए। सब बातों को आपके हाथ में सौंप देते हैं, यीशु प्रभु के नाम से मांगते हैं, आमीन।